कॉलेज के छात्रों के साथ हुई खौफनाक सच्छी घटनाई ये कहानी दिल ही विश्व विध्यालया के कॉलेज कैंपस। में हुई घटना के बारे में है, मानो या ना मानो लेकिन इस कमपास में मुझे भूत प्रेथ होने के कई सारे किस से सुन को मिल रहे हैं। इसी ही एक घाटा के बारे में मैं आज आपको बताता हूँ, कॉलेज हॉस्टल के रूम, नमबर एक्यानवे के एक छात्र निकुंज, बताते है कि कुछ दिन पहले, एक रात को जब मैं सो रहा था तो अचानक जोर से, भयानक आवाजे सुनाई देने लगी, और उसी आवाज के करन में जाग उठा और मैंने अपने चारो और देखा लेकिन कुछ न थी था, मुझे लगा कि हवा के कारन खिरकी या दरवाजा आवाज कर रहे हैं, वही पर मुझे रूम में किसी के चलने की आवाज सुनाई दी और साथ में ये भी महसुस हुआ कि कोई अपने नाखू कर आज तक उसकी आत्मा इसी रूम में गुम रही है, और इस बात की प्रिष्टी कई छात्रों ने की है, ऐसी ही, एक दुसरी घटना, ये धटना सन 1998 की उसी होस्टल की है, और यह बात की जानकारी उसी कॉलेज के एक ग्रूप ने बताई थी, अभिजीत करके एक विध्या के जंगल में दफनाने के लिए गया या वापस आकार, अपने रूम में जाकर सो गया या फिर कभी उठा ही नहीं, अभिजीत की मौत कैसे हुई वो आज भी के रहस्य है, ऐसी ही रहस्य मय घटना के कारण उस कॉलेज के छत्रों में दर बेट गया है, और ऐसी ही सत्य घटन उस कॉलेज में बार, बार होती रहती है, दिल्ली विश्व विध्यालय के उतर दिशाकी और करीबन दो किलोमेटर दूर इंद्रप्रस्थ एक लेदीज, कॉलेज है, कुछ समय पहले कॉलेज की एक विध्याथिनी, सोनल मजाक मजाक में आत्माओं को बुलाती है, सिक्के क जरिये वो आत्मा आ तो जाती है, लिकिन दो-तीम दिन तक वो आत्मा रूम से निकरने का नाम नहीं लेती, सोनल के करन वो आत्मा कई छात्रों को हैरान परेशान करती है, बाद में सोनल उस आत्मा से माफी मांगती है कि वो वनहा से चली जाए, माफी मांगने के दो दिन बाद वो आत्मा वनही से खुद वापस चली जाती है, लिकिन सोनल की हरकद के करन उसे कॉलेज से निकला दिया जाता एसे ही जो लोग रात को देर तक पाई करते हैं उसे कभी ना कभी भूतों का सामना करना ही पड़ता है उन सभी को ऐसी ही अदस्य शक्ती के होने का एहसास होता रहता है